हलो गाई, सौगद आपका हमारी यूट्यूब चैनल पे और रिसेंटली भारत की स्टार महिला वेट लिप्टर मीरा भाई चानू ने टोकियो आलोमपिक 2020 में देश को पहला मेडल दिला दिया है चानू ने टोकियो आलोमपिक में वेट लिप्टिंग में पदक का भारत का 21 साल का इंतिदार खत्म किया और रज़त पदर जित कर देश का खाता भी खोला उन्होंने मैलाओ की 49 किलोग्राम वर्ग में क्लीन एंड जर्क में सिल्वर मेडल अपने नाम किया भारतिय वेट लिप्टर मीराबाई चानू ने फाइनल प्रयास में 117 किलो वजन उठाया और उन्हें सिल्वर से संतोष करना पड़ा उन्होंने दूसरे प्रयास में 115 किलो का वजन उठाया हालाकि पहले प्रयास में वह केवर 110 किलो भार ही उठा पाई थी इससे पाइले करनम मले शोरी ने सिडनी ओलमपिक 2000 में देश को वेट लिप्टिंग में कांसे पदक दिलाया था यहाँ पदक मीराबाई के लिए इसले माइनी रखता है क्योंकि 2016 में हुए रियो ओलमपिक के उनका प्रदर्शन बहदी निराजनक रहा था दोकियों के लिए कॉलिफाई करने वाली इक्योंती वेटिप्लर निराबाई का रियो ओलमपिक में क्लीन एंड जर्प में तिनों में से एक भी प्रयास वैलिट नहीं हो पाया था जिससे 48 किलोग्राम में उनका कुल वजन दर्फ नहीं हो सका पास साल पहले के इस निराजनक प्रदर्शन के पास उन्होंने वाक्ति की और 2017 वर्ल्ड चैंपिंशिप में और फिर एक्सल बात कॉमन बेल्ड गेम में गोल्ड मेडल जित कर तो इस वीडियो में बस इतना अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज सब्क्राइब को मैं चैनल थैंक यूँ